Hello everyone, welcome to class number four of the chapter Java programming. आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है Advantages और Characteristics और Features of Java. सो आज के क्लास में हम जावा के कुछ Features के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर कुछ Characteristics के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं जावा के कुछ Features या फिर Characteristics के बारे में। So what is the first feature? The first feature of Java programming language is it is an object oriented programming language. First feature हमें ये बताता है कि जावा एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो जैसे कि हम C and C plus plus programming language के बारे में पढ़ चुके हैं, C एक प्रोसीड्यूरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, C plus plus both procedural and object oriented programming language है, बट जावा एक purely object oriented programming language है। जैसे कि C plus plus के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि C plus plus एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जहां पे हम क्लास एंड ऑब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट को यूज करके प्रोग्राम कर भी सकते हैं। अगर हम क्लास एंड ऑब्जेक्ट वाले कॉन्सेप्ट को यूज नहीं करते तब भी हम प्रोग्राम इजीली कर सकते हैं by using C plus plus programming language. But Java एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वहां पे without using the concept of class and object हम कोई भी जावा प्रोग्राम वहां पे नहीं कर सकते, इसीलिए हम बोलते हैं जावा को एक purely object oriented programming language. ये एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जहां पे हमें क्लास एंड ऑब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट को यूज करने से ही प्रोग्राम करने का फैसिलिटी मिलेगा। ओके, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम किस तरह के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को बोलते हैं, ये ऑलरेडी मैं बोल चुका था लास्ट क्लास में। सिंपल टर्म में अगर बोले, ये एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को लेके, रियल वर्ल्ड के कुछ कॉन्सेप्ट्स को लेके प्रोग्राम करने की फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है। ओके, एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं एक एग्जांपल लूं फ्रूट्स, तो फ्रूट्स क्या है, एक एंटिटी है, एक रियल वर्ल्ड एंटिटी है जब जिसका अपना रियल वर्ल्ड में कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज है। और उन फ्रूट्स में डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट्स आते हैं, जैसे कि बनाना, एप्पल, ओके, उसके बाद ऑरेंज, ये सारे डिफरेंट एप्पल्स, ये सारे डिफरेंट फ्रूट्स आते हैं। और हर एक फ्रूट्स के अपने अपने खुद का कुछ ना कुछ यूनिक प्रॉपर्टीज भी होता है। तो उन फ्रूट्स को हम क्या बोल सकते हैं, उन फ्रूट्स जो इंडिविजुअल जो फ्रूट्स का नाम मैंने लिया, उन इंडिविजुअल फ्रूट्स को हम क्या बोल सकते हैं, ऑब्जेक्ट। तो जैसे कि रियल वर्ल्ड में एक ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट को हम बोलते हैं क्लास, वैसे ही वही सेम कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में भी यूज करते हैं प्रोग्राम करने के लिए। ओके, जैसे कि कार, यहाँ पे कार एक क्या हो सकता है, class, group of similar type of group of similar और different type of class. Okay, तो अलग-अलग कंपनीज के क्लास हैं, अलग-अलग कंपनी के कार हैं, तो अलग-अलग कंपनी के कार को हम एक एक ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं। या फिर और एक एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, तो वहां पे अर्थ एक प्लैनेट है। ओके, तो अर्थ को हम एज्यूम कर सकते हैं एक क्लास के हिसाब से, और अर्थ के अंदर जितने कंट्रीज हैं हर एक कंट्री को हम एज्यूम कर सकते हैं ऑब्जेक्ट के हिसाब से। Okay, so collection of similar type of object is known as a class. Okay, जैसे कि अर्थ, यहाँ पे अर्थ अगर क्लास के हिसाब से हम एज्यूम करते हैं किसको, अर्थ को, तो अर्थ के अंदर इंडिया भी है, अर्थ के अंदर पाकिस्तान भी है, अर्थ के अंदर अफगानिस्तान भी है। तो यहाँ पे जो इंडिया है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, ये सब क्या है, अर्थ के पार्ट है। तो मतलब अर्थ के ऑब्जेक्ट्स हैं, हम इनको बोल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे इंडिया एक ऑब्जेक्ट है, पाकिस्तान एक ऑब्जेक्ट है, अफगानिस्तान एक ऑब्जेक्ट है, और उनका क्लास कौन है, अर्थ। तो ऐसे ही सिमिलर टाइप ऑफ कॉन्सेप्ट हम JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में यूज करते हैं जब हम प्रोग्राम करते हैं। ओके, तो वहां पे जैसे कि स्टूडेंट, स्टूडेंट एक क्लास हो सकता है जहां पे मोर देन वन स्टूडेंट हो सकते हैं, और हर एक स्टूडेंट वहां पे एक एक ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। ओके, जैसे कि एक पर्टिकुलर क्लास, रियल लाइफ में एग्जांपल लो, एक रियल लाइफ में एक क्लास हम किसको बोलते हैं, एक पर्टिकुलर क्लास को बोलते हैं, एक जब पर्टिकुलर क्लास में मोर देन वन स्टूडेंट्स होते हैं। ओके, और स्टूडेंट्स को लेके क्या बनता है, क्लास। स्टूडेंट्स को लेके क्या बनता है, क्लास। उस पर्टिकुलर क्लास में कौन होते हैं, स्टूडेंट्स। तो जो क्लास बना उस क्लास का अपना खुद का कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज है, तो जिसका अपना खुद का कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज होता है उनको बोलते हैं हम एंटिटीज। ओके, तो ये क्लास बना फर्स्ट ईयर क्लास। तो उस पर्टिकुलर फर्स्ट ईयर क्लास में जितने स्टूडेंट्स हैं, ओके, हर एक स्टूडेंट का अपना खुद का कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज है, तो हर एक स्टूडेंट को हम वहां पे क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट्स। सो यहाँ पे हमें क्या पता चला, collection of similar type of object is known as a class. तो ये कॉन्सेप्ट जो हमने JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में लिया, ये कॉन्सेप्ट हमने कहां से लिया, रियल वर्ल्ड से लिया। तो सिंपल टर्म में बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को बेस करके प्रोग्रामर को प्रोग्राम करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। ओके, जिसके द्वारा इस तरह के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जब हम रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को लेकर प्रोग्राम को इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो इस तरह का इंप्लीमेंटेशन या फिर जो मेंटेनेंस है वो बहुत ईजी होता है अगर हम इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को बेस करके आसानी से समझ लेते हैं तो। Okay, it helps the programmer to develop more reliable and error free code. तो अगर यहाँ पे जबकि हम रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को लेके क्लास एंड ऑब्जेक्ट वाले कॉन्सेप्ट को लेके प्रोग्राम कर रहे हैं तो यहाँ पे प्रोग्राम करना बहुत आसान हो जाता है और error free program, error free code लिखना बहुत इजी हो जाता है, और कहीं पे एरर अगर है तो उसको इजीली रेक्टिफाई करने की फैसिलिटी भी वो हमें प्रोवाइड कर देता है। ओके, सो यहाँ पे जबकि हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जावा, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमें different type of real world concept को प्रोवाइड करता है, रियल वर्ल्ड बेसिक कॉन्सेप्ट को प्रोवाइड करता है, जैसे कि class, object, inheritance, polymorphism, abstraction, encapsulation, message passing, data hiding, ऐसे और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिन कॉन्सेप्ट्स को हम क्या करते हैं, जिन कॉन्सेप्ट्स को हम JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज में यूज करते हैं प्रोग्राम को लिखने के लिए। तो ये सारे कुछ रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट्स हैं। ओके, रियल वर्ल्ड में ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। हर एक कॉन्सेप्ट के बारे में हम नेक्स्ट क्लासेस में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में हमें ये जानना है कि जावा का एक फीचर क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर। ओके, तो जावा एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि क्लास एंड ऑब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट को यूज करके हमें प्रोग्राम लिखने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। Without using class and object हम जावा प्रोग्राम शुरू ही नहीं कर सकते, लिख ही नहीं सकते। Okay, another feature of the Java programming language is it is platform independent. Java programming language एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। हम कैसे बोल सकते हैं? JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज यूज करके अगर हम किसी भी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में प्रोग्राम लिखते हैं तो उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को हम किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में इजीली क्या कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं, रन कर सकते हैं और रन करके जिस तरह का आउटपुट जनरेट करना चाहते हैं जनरेट कर सकते हैं। इसीलिए हम जावा को एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म के ऊपर डिपेंड नहीं करता। आप किसी भी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में प्रोग्राम लिख लो, उसको किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर लो, वो एग्जीक्यूट कर लेता है। इसीलिए हम जावा को एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। ओके, तो ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता कैसे है? जैसे कि बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में आप पढ़े होंगे सी, सी प्लस प्लस, तो कोई भी प्रोग्राम हम लिखते हैं सोर्स कोड को किस फॉर्म में, हाई लेवल लैंग्वेज में, कंप्यूटर उसको समझ पाता है लो लेवल लैंग्वेज में। तो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया प्रोग्राम को लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने के लिए हम आइदर कंपाइलर और इंटरप्रेटर को यूज करते हैं। ओके, तो mainly C and C plus plus में हम कंपाइलर यूज करते हैं, बट जावा में both compiler and interpreter use किया जाता है। तो जावा का जो सोर्स कोड है जो कि हम JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज को यूज करके लिखते हैं, उसको हम क्या करते हैं, पहले कंपाइलर, मतलब कंपाइलर मतलब जावा सी नाम का कंपाइलर, जावा सी मतलब जावा कंपाइलर को यूज करके उसको हम क्या करते हैं और एक फॉर्म के कोड में कन्वर्ट कर देते हैं जिसको हम बोलते हैं बाइट कोड। और इस पर्टिकुलर बाइट कोड को हम JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज को प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट बनाने का मेन तरीका जो यूज किया गया है, JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज इसीलिए बना क्योंकि JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज के सोर्स कोड को जब हम जावा कंपाइलर यूज करके उस पर्टिकुलर सिस्टम में बाइट कोड में कन्वर्ट कर देते हैं, उसके बाद JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज में हम और एक कॉन्सेप्ट यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं जेवीएम, जावा वर्चुअल मशीन। तो ये जावा वर्चुअल मशीन वाले कॉन्सेप्ट को ऐड करने के वजह से ये जावा वर्चुअल मशीन हमें अलाउ करता है उस पर्टिकुलर बाइट कोड को किसी भी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में क्या करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए, जिसकी वजह से हमारा जो JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज है एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहलाता है। ओके, JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज को प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनाने के लिए JAVA PROGRAMMING लैंग्वेज में डेवलपर्स ने जेवीएम वाले कॉन्सेप्ट को यूज किया है। जेवीएम मतलब जावा वर्चुअल मशीन, जिसके द्वारा ये जावा वर्चुअल मशीन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि ये एक मशीन नहीं है, ये एक तरह का सॉफ्टवेयर है जो कि अलाउ करता है किसी भी सिस्टम में लिखा गया JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम वाले सिस्टम में एग्जीक्यूट करने के लिए। और इसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट की वजह से ही हम JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोल सकते हैं। Okay, another feature of Java is Java is a simple programming language. How? Java जबकि एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ये रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को बेस करके जबकि प्रोग्राम लिखने की फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है, तो उस तरीके से एक तरह से हम बोल सकते हैं कि एक सिंपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अगर आप रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को बेस करके समझते हो तो JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को आप इजीली सीख सकते हो। ओके, और उसको यूज करके फिर प्रोग्राम डेवलप कर सकते हो। और एक तरह से इजी भी बोल सकते हैं क्योंकि अगर आप सी प्लस प्लस के बारे में पढ़े हो तो सी प्लस प्लस में जितने भी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स हैं, जितने भी उनके सिंटेक्स हैं, वही सेम कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे, वही सेम सिंटेक्स को हम यहाँ पे जावा में भी यूज करते हैं। ओके, तो अगर आप सी प्लस प्लस के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हो, अगर आप रियल वर्ल्ड कॉन्सेप्ट को आसान तरीके से समझ सकते हो, तो जावा उस तरीके से अगर देखें एक बहुत ही सिंपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसको यूज करके आप सिंपली क्या कर सकते हो, किसी भी तरह का प्रोग्राम या फिर सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकते हो। Another feature of Java programming language is it is a secured programming language. Secured programming language मतलब क्या? थोड़ी देर पहले अभी मैंने बोला कि जावा का जो सोर्स कोड है, अगर हमें जावा को मल्टीपल नंबर ऑफ सिस्टम्स में रन करना है और हम चाहते हैं कि मल्टीपल नंबर ऑफ सिस्टम्स में हम जो हमारे जावा प्रोग्राम को रन कर रहे हैं उसका सोर्स कोड किसी को पता ना चले, सोर्स कोड हमारा सिक्योर रहे। तो यहाँ पे JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में हम क्या करते हैं, जावा सी कंपाइलर को यूज करके सोर्स कोड को हम पहले उसको कंपाइल करके बाइट कोड में कन्वर्ट कर देते हैं, और जिस पर्टिकुलर कोड को कोई भी नॉर्मल यूजर अगर देखे तो उसको समझना बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है। बट बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्या होता था, हम डायरेक्टली सोर्स कोड को कन्वर्ट करते थे मशीन लेवल लैंग्वेज में, मतलब जिस लेवल लैंग्वेज में कंप्यूटर डायरेक्टली कोड को समझ पाता है, जिसके द्वारा अगर हमें मल्टीपल नंबर ऑफ सिस्टम में सेम कोड को यूज करना हो तो सबको सोर्स कोड पता चल जाएगा, जिसकी वजह से मेरा सोर्स कोड सिक्योर नहीं रहेगा। बट JAVA PROGRAMMING LANGUAGE उस चीज में हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, क्योंकि JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में क्या करते हैं, सोर्स कोड को जावा कंपाइलर यूज करके एक इंटरमीडिएट कोड मतलब बाइट कोड में कन्वर्ट कर देते हैं, और जिस पर्टिकुलर बाइट कोड को समझना बहुत ही एक डिफिकल्ट टास्क होता है, मतलब इम्पॉसिबल वाला टास्क होता है, इसके द्वारा हमारा जो सोर्स कोड है वो सिक्योर रह जाता है। और किसी भी सिस्टम में हम इस पर्टिकुलर बाइट कोड को यूज करके क्या कर सकते हैं, उसको मशीन कोड में कन्वर्ट कर सकते हैं by using interpreter. Interpreter use करके उसको क्या कर सकते हैं, मशीन कोड में कन्वर्ट कर सकते हैं, और मशीन कोड में कन्वर्ट करके उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं और एग्जीक्यूट करके रिजल्ट फाइंड कर सकते हैं, जिसके द्वारा यूजर को हमारा सोर्स कोड पता नहीं चला, सोर्स कोड हमारा सिक्योर रह गया। इसीलिए JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को हम एक सिक्योर्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोल सकते हैं।
As Java generates an intermediate code called bytecode, which is very secure because nobody can understand anything if anyone tries to access the code. यहाँ पे वही बोला है कि जावा जो क्या करता है, सोर्स कोड को जावा कंपाइलर के थ्रू बाइट कोड में जनरेट कर देता है, जो कि बहुत ही सिक्योर कोड है, मतलब उसको समझना इम्पॉसिबल के बराबर है। कोई अगर कोड को एक्सेस करना चाहता है, हमारे सोर्स कोड को जानना चाहता है, तो वहां पे वो चाह के भी हमारे सोर्स कोड को नहीं जान सकता, जिसकी वजह से हमारा सोर्स कोड सिक्योर रह जाता है। इसीलिए हम JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को एक सिक्योर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट फीचर और next characteristic of Java programming language is it is an architectural neutral programming language. Okay, architectural neutral मतलब क्या? ये एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि अलग अलग तरह के आर्किटेक्चर वाले प्रोसेसर के लिए अलग अलग इंप्लीमेंटेशन नहीं करता, सबके लिए सेम तरह का इंप्लीमेंटेशन करता है। ये आर्किटेक्चर के ऊपर डिपेंड नहीं करता कि किस तरह का आर्किटेक्चर है, हर एक तरह के आर्किटेक्चर वाले सिस्टम के लिए ये सेम तरह से काम करता है। ओके, जैसे कि सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्या होता है, इंटीजर डाटा टाइप 32 बिट आर्किटेक्चर के लिए 2 बाइट होता है उसका साइज, जबकि 64 बिट आर्किटेक्चर के लिए उसका साइज होता है 4 byte. But Java programming language में क्या होता है, इंटीजर डाटा टाइप के लिए चाहे वो 32 बिट वाला प्रोसेसर हो, 64 बिट वाला प्रोसेसर हो, इंटीजर का डाटा टाइप क्या होता है, 4 बाइट। ओके, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि JAVA PROGRAMMING LANGUAGE एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि आर्किटेक्चर के ऊपर डिपेंड नहीं करता, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं architectural neutral programming language. So Java compiler generates an architecture neutral object file format, which makes the compiled code to be executable on many processor with the presence of Java runtime system. So Java compiler क्या करता है, जो हमारा ऑब्जेक्ट फाइल जनरेट करता है, architecture neutral object file generate करता है, जिसको हम क्या कर सकते हैं, किसी भी तरह के आर्किटेक्चर या फिर किसी भी तरह के प्रोसेसर वाले कंप्यूटर सिस्टम में एग्जीक्यूट कर सकते हैं और एग्जीक्यूट करके same type of result generate कर सकते हैं। इसीलिए हम जावा को एक आर्किटेक्चरल न्यूट्रल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट फीचर और next characteristic of Java programming language is multi threaded. Thread मतलब क्या, एक पर्टिकुलर प्रोग्राम या फिर एक पर्टिकुलर टास्क को हम बोल सकते हैं थ्रेड। ओके, जैसे कि मैं एक जावा प्रोग्राम <coughs> लिख रहा हूं, इस पर्टिकुलर जावा प्रोग्राम में मुझे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन हर तरह के टास्क परफॉर्म करने, तो यहाँ पे एडिशन एक थ्रेड है, मल्टीप्लिकेशन एक थ्रेड है, डिवीजन एक थ्रेड है, सब्ट्रैक्शन एक थ्रेड है। तो अगर मैं यहाँ पे एक सिंगल प्रोग्राम लिख के सारे के सारे टास्क को परफॉर्म कर सकता हूं साइमल्टेनियसली, तो उस तरह के फीचर को हम बोलते हैं जावा का multi threaded feature. Okay, so multi threaded feature of Java programming language allows us to perform multiple number of tasks simultaneously by writing a single program. एक सिंगल प्रोग्राम लिख के multiple number of task perform करने की फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है जावा, जिस फीचर को, जिस फैसिलिटी को हम क्या बोलते हैं, multi threaded feature. Okay, it is possible to write programs that can do many task simultaneously. Java programming language हमें अलाउ करता है उस तरह के प्रोग्राम्स को लिखने के लिए जिस तरह के प्रोग्राम्स को लिख के हम multiple number of task simultaneously perform कर सकते हैं। तो इस तरह के डिजाइन हमें क्या करता है, डेवलपर्स को मदद करता है smoothly running interactive application create करने के लिए। अगर एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन हम डिजाइन करते हैं प्रोग्राम लिख के, जो application simultaneously more than one task perform कर सके, तो उस तरह के एप्लीकेशन को डेवलप अगर हम करते हैं तो वो वो तर, उस तरह का एप्लीकेशन हमारे लिए ज्यादा स्मूथ होता है, ज्यादा बेटर होता है। और वहां पे उस तरह के फीचर को हम क्या बोलते हैं, multi threaded feature. Java programming language में हर एक थ्रेड मतलब क्या, हर एक टास्क। अगर हम एक सिंगल प्रोग्राम लिख के मोर देन वन टास्क एक बार में परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब मोर देन वन थ्रेड को एक एट अ टाइम परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब मल्टीपल नंबर ऑफ थ्रेड को साइमल्टेनियसली हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं, तो उस तरह के फीचर को हम बोलते हैं multi threaded feature. Okay, next feature और next characteristic of Java programming language is interpreted. जैसे कि थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा कि JAVA PROGRAMMING LANGUAGE एक ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि कंपाइलर एंड इंटरप्रीटर दोनों को यूज करता है। कंपाइलर का काम है कि जावा के सोर्स कोड को इंटरमीडिएट कोड मतलब बाइट कोड में कन्वर्ट करना और उस बाइट कोड को कंप्यूटर में स्टोर करके रखना। जैसे कि कंपाइलर एंड इंटरप्रीटर के बारे में ऑलरेडी हम सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में पढ़ते वक्त डिस्कस कर चुके हैं कि कंपाइलर को यूज करके अगर हम कोई भी सोर्स कोड को ट्रांसलेट करते हैं तो वो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में उस कोड को ट्रांसलेट करने के बाद स्टोर करके रखता है, ताकि उसको फ्यूचर में जब भी चाहे यूज कर सकते हैं। जैसे कि जावा सोर्स कोड को हम क्या करते हैं या फिर जावा कंपाइलर को यूज करके उसको जो बाइट कोड में कन्वर्ट करते हैं वो बाइट कोड हमारे कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर होकर रहता है, जिसको हम जब चाहें जहां चाहें यूज कर सकते हैं। बट उस पर्टिकुलर बाइट कोड को जो हम इंटरप्रीटर यूज करके क्या करते हैं, मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं। तो इंटरप्रीटर के बारे में हमने पढ़ा है, इंटरप्रीटर का काम यह है कि वो सिर्फ ट्रांसलेट करेगा बट उसको कंप्यूटर मेमोरी में स्टोर करके नहीं रखेगा। ओके, जिसके द्वारा हम यहाँ पे चाहते हैं, हमारे पास तो बाइट कोड है, हमें मशीन कोड को और स्टोर करके रखने की कोई जरूरत नहीं है। जहां पे जरूरत है बाइट कोड को एग्जीक्यूट करेंगे, रिजल्ट फाइंड करेंगे, तो जिसके द्वारा मेमोरी के ऊपर लोड जो है वो कम पड़ेगा। ओके, वही लिखा है, Java byte code is translated to native machine instruction. Native machine instruction मतलब बाइट कोड। जावा बाइट कोड को हम क्या करेंगे, मशीन कोड में ट्रांसलेट करेंगे by using interpreter and is not stored anywhere. और इंटरप्रीटर कोई भी कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के बाद उसको वो कंप्यूटर मेमोरी में कहीं पे भी स्टोर करके नहीं रखता। ओके, ये इंटरप्रीटर का काम है।
तो यहाँ पे बेनिफिट क्या होता है कि मेमोरी कम यूज होता है और इंटरप्रीटर क्या करता है, जबकि वो मेमोरी में स्टोर करके नहीं रखता तो वो लिंकिंग प्रोसेस को यूज करता है। लिंकिंग प्रोसेस को यूज करके, लिंकिंग प्रोसेस क्या है? लिंकिंग एक ऐसा प्रोसेस है जो कि जो कि क्लास या फिर इंटरफेस जो भी हमारा निकला बाइट कोड के फॉर्म में, जो भी हमारा क्लास या फिर इंटरफेस है, जो कि जिसको हमने इंटरप्रीटर यूज करके क्या किया, जिसको हमने इंटरप्रीटर यूज करके जिसको हमने इंटरप्रीटर यूज करके क्या किया, ओके, तो जैसे कि हम जानते हैं इंटरप्रीटर का काम क्या है। इंटरप्रीटर का काम है कि जो सोर्स कोड को हमने बाइट कोड में कन्वर्ट किया था, उस पर्टिकुलर बाइट कोड को वो क्या करता है, मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, बट उसको हमारे सिस्टम में स्टोर करके नहीं रखता। तो जिसकी वजह से इंटरप्रीटर में हम और एक प्रोसेस को यूज करते हैं, जिस प्रोसेस का नाम है लिंकिंग प्रोसेस। तो लिंकिंग प्रोसेस क्या करता है, जिस पर्टिकुलर बाइट कोड में बाइट कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, उस पर्टिकुलर बाइट कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करते वक्त उस पर्टिकुलर बाइट कोड में जो भी क्लासेस हैं, जो भी इंटरफेसेस हैं, जो कि हमने यूज किया है उस पर्टिकुलर कोड को लिखने के लिए, उसको वो किसके साथ कंबाइन कर लेता है, रन टाइम एनवायरनमेंट के साथ, मतलब यहाँ पे जेवीएम के साथ उसको कंबाइन कर देता है, जिसके वजह से वो कंबाइन होने के बाद उसको इजीली हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं बिना हमारे कंप्यूटर मेमोरी में स्टोर करके रखे, और एग्जीक्यूट करके जिस तरह का रिजल्ट हम जनरेट करना चाहते हैं उसी तरह का रिजल्ट हम इजीली जनरेट कर सकते हैं, जिसके द्वारा JAVA PROGRAMMING LANGUAGE एक लाइट वेट प्रोसेस हो जाता है और जिसकी वजह से वो फास्टर स्पीड में ऑपरेशन परफॉर्म करके हमें जिस तरह का रिजल्ट चाहिए उसी तरह का रिजल्ट एज ए आउटपुट वो जनरेट करके हमें प्रोवाइड कर सकता है। Another feature of Java programming language is it is an high performance programming language. High high performance programming language मतलब क्या, जैसे कि अगर हम C, C plus plus programming language के कंपैरिजन में देखें तो C, C plus plus programming language एक फास्टर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है एज कंपेयर टू जावा, क्योंकि C and C plus plus में हम एक ही कंपाइलर को ही यूज करके डायरेक्टली उसको मशीन कोड में कन्वर्ट कर देते हैं। बट JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में क्या होता है, हम कंपाइलर को भी यूज करते हैं, इंटरप्रीटर को भी यूज करते हैं। कंपाइलर को यूज करके पहले सोर्स कोड को बाइट कोड में कन्वर्ट करते हैं, फिर जाके बाइट कोड को इंटरप्रीटर यूज करके उसको मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं। बट यहाँ पे एडवांटेज ये है, ये हाई परफॉर्मेंस हमें प्रोवाइड करता है। क्यों हम यहाँ पे बोल रहे हैं, क्योंकि जो बाइट कोड में हम कन्वर्ट कर देते हैं उसके बाद बाइट कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए हमें जितना टाइम लगता है उसके कंपेरिजन में एक सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए C and C plus plus में ज्यादा टाइम ले लेता है। तो जबकि हम यहाँ पे बाइट कोड के फॉर्म में हमारे JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में कोड को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो बाइट कोड हमें ज्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है और बाइट कोड हमें ज्यादा फास्टर स्पीड में ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। इसीलिए हम नेक्स्ट फीचर क्या बोल सकते हैं, high performance. Okay, with the use of compiler, compiler के यूज के वजह से हम क्या कर सकते हैं, JAVA PROGRAMMING LANGUAGE में JAVA programming language में हम क्या करते हैं, कंपाइलर को यूज करके कोई भी सोर्स कोड को पहले बाइट कोड में कन्वर्ट कर देते हैं और कहीं पे भी उस पर्टिकुलर जावा प्रोग्राम को हमें एग्जीक्यूट करना हो तो हमें और सोर्स कोड की कोई जरूरत नहीं है। बाइट कोड को लो, बाइट कोड के जहां पे चाहो वहां पे एग्जीक्यूट करो, जिसके द्वारा वो ज्यादा फास्टर स्पीड में एग्जीक्यूट होता है और परफॉर्मेंस जो है वो हायर हो जाता है। कम टाइम में फास्टर स्पीड में ऑपरेशन को एग्जीक्यूट करके हमें रिजल्ट प्रोवाइड करता है as compare to other programming language. Okay, this is the another feature of Java programming language. Then next feature is distributed. Java एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम बोल सकते हैं। कैसे? JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को मेनली डिजाइन किया गया है। क्यों? JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को मेनली डिजाइन किया गया है इंटरनेट वाले एनवायरनमेंट में यूज करने के लिए, नेटवर्क्स वाले एनवायरनमेंट में यूज करने के लिए, ताकि एक पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम में प्रोग्राम रहे और उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को मल्टीपल नंबर ऑफ यूजर्स अपने अपने सिस्टम में डिस्ट्रीब्यूट करके यूज कर सकें। तो इसीलिए हम सिंपली बोल सकते हैं कि जावा एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। मेनली इंटरनेट में जो हम different type of websites develop करते हैं, different type of web applications develop करते हैं, तो वहां पे एक पर्टिकुलर सर्वर में वो एप्लीकेशन होता है, सारा डाटा होता है, बट उसको हम बाकी सिस्टम्स में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिसके द्वारा यूजर्स अपने अपने सिस्टम में घर पे बैठे क्या कर पाते हैं, उन डाटा को यूज कर पाते हैं। अगर आज JAVA PROGRAMMING LANGUAGE ना होता तो शायद हम ना ही वेबसाइट्स यूज कर पाते, ना ही हम वेब एप्लीकेशंस यूज कर पाते इजीली। तो जबकि JAVA PROGRAMMING LANGUAGE एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, वो हमें web page, websites, web applications develop करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। इसीलिए सिंपली हम बोल सकते हैं कि जावा एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। Next feature of the Java is it is a robust programming language. Robust means what? Strong. Okay, तो JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को एक रोबस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर स्ट्रॉन्ग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन फैसिलिटी होता है। ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन फैसिलिटी मतलब क्या? कि अगर JAVA PROGRAMMING LANGUAGE मैंने यूज करके कोई प्रोग्राम लिखा है, वहां पे ऐसे कुछ मेथड्स हैं या फिर ऐसे कुछ फंक्शंस हैं या फिर ऐसे कुछ डाटा है जिनको मैंने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते वक्त यूज नहीं किया, तो उनको हम क्या बोलते हैं? गार्बेज। तो उन गार्बेज को कैसे ऑटोमेटिकली रिमूव करना है वो फैसिलिटी वहां पे जावा में होता है। तो जिसकी वजह से मेरा जावा स्ट्रॉन्ग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गया कि जो चीज को मैं यूज नहीं कर रहा हूं उस चीज को जो मेमोरी स्पेस रिजर्व करके वो रखा है वो ऑटोमेटिकली उसको क्या करता है, रिमूव कर देता है, जिसको हम बोलते हैं garbage collection facility. Okay, another property क्या है जिसकी वजह से हम जावा को एक रोबस्ट लैंग्वेज बोल सकते हैं? It also provides strong exception handling. जब हम कोई जावा प्रोग्राम करते हैं, जावा प्रोग्राम को जब हम एग्जीक्यूट करते हैं, वहां पे जो एरर्स ऑकर होते हैं, कहाँ पे एरर ऑकर है, किस लिए एरर ऑकर है, वो हर चीज को कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के साथ हमें प्रोवाइड कर देता है, जिसके वजह से उस एरर को हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। इसीलिए हम JAVA PROGRAMMING LANGUAGE को एक रोबस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोल सकते हैं।
Another feature of Java is it is dynamic programming language. Java is considered to be more dynamic than C or C++ because of the bytecode. जैसे कि C and C++ में हम डायरेक्टली सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं, बट जावा में हम यहाँ पे क्या करते हैं, सोर्स कोड को पहले कंपाइल करके बाइट कोड में कन्वर्ट करते हैं और बाइट कोड को फिर मशीन कोड में कन्वर्ट करते हैं। और बाइट कोड के वजह से ही जावा एक डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहलाता है, डायनामिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहलाता है and platform independent programming language कहलाता है, क्योंकि उस बाइट कोड को हम किसी भी सिस्टम में लेके क्या कर सकते हैं, किसी भी सिस्टम में लेके रन टाइम एनवायरनमेंट में उसको हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं और एग्जीक्यूट करके जिस तरह का टास्क वो परफॉर्म करना चाहता है उसी तरह का टास्क को परफॉर्म करके हमें रिजल्ट प्रोवाइड कर सकता है। बाइट कोड के वजह से ही हमारा जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो डिस्ट्रीब्यूटेड भी हो जाता है, डायनामिक भी हो जाता है एंड प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट भी हो जाता है। Okay, so a source code written in one platform, the same code can be executed in any platform by converting the source code into bytecode by using compiler. ये ऑलरेडी मैं बोल चुका हूं कि Java programming language use करके अगर मैंने एक सोर्स कोड बनाया है तो उस पर्टिकुलर सोर्स कोड को बाकी किसी भी तरह के प्लेटफॉर्म फिर किसी भी तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर में हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बट कब? उस सोर्स कोड को कंपाइलर यूज करके उसी सिस्टम में बाइट कोड में कन्वर्ट करने के बाद उस बाइट कोड को यूज करके हम किसी भी सिस्टम में वही सेम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ओके, बट यहाँ पे हम जो बाइट कोड में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर बाइट कोड को हम क्या करते हैं, बाइट कोड को इंटरप्रेटर के माध्यम से हम एक रन टाइम एनवायरनमेंट में उसको लोड करते हैं। रन टाइम एनवायरनमेंट जिसको हम बोलते हैं जेवीएम, जावा वर्चुअल मशीन, जहां पे एक रन टाइम एनवायरनमेंट होता है, जिस रन टाइम एनवायरनमेंट में हमें उस बाइट कोड को लोड करना होता है और रन टाइम एनवायरनमेंट में हम कुछ भी टास्क परफॉर्म करें हम उसको क्या बोलते हैं, डायनामिक। और रन टाइम एनवायरनमेंट से पहले अगर हम कुछ टास्क परफॉर्म करते हैं उसको बोलते हैं स्टैटिक। तो जबकि हम Java PROGRAMMING LANGUAGE को यूज करके अगर कोई प्रोग्राम लिखते हैं और सेम प्रोग्राम को अगर मल्टीपल नंबर सिस्टम में एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो उसके बाइट कोड को मल्टीपल नंबर सिस्टम में एग्जीक्यूट करके ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। और बाइट कोड को हम क्या करते हैं, इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर मतलब जेवीएम, जावा वर्चुअल मशीन में रन टाइम एनवायरनमेंट में हम उस बाइट कोड को क्या करते हैं, लोड करते हैं। और रन टाइम एनवायरनमेंट में अगर हम कुछ भी टास्क या फिर कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो उस तरह के ऑपरेशन को हम बोलते हैं डायनामिक। और जबकि हम यहाँ पे बाइट कोड को रन टाइम एनवायरनमेंट में लोड कर रहे हैं, उसको क्या करने के लिए, एग्जीक्यूट करके रिजल्ट फाइंड करने के लिए, इसीलिए हम वहां पे बोल सकते हैं कि Java PROGRAMMING LANGUAGE एक तरह का डायनामिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो आज के क्लास में हम Java PROGRAMMING LANGUAGE के डिफरेंट फीचर्स या फिर Characteristics के बारे में पढ़ा। सो आई थिंक आज के क्लास में जिन टॉपिक्स के बारे में हमने डिस्कस किया आप लोगों को समझ आ चुका है। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।